दोस्तों आज की हमारी इस मूवी का नाम है ब्रीडर इंसाइड देर बॉडिस वेसे तो मैं एक ब्रीडर मूवी पहले ही एक्स्प्रेंग कर चुका हूँ जिसके व्यूस अल्रेडी लाखों में हैं और आप भी उस मूवी को देखना चाहते हैं तो लिंक आपको जादा अलगे और वो कैसे ये तो आपको वीडियो देखने पर ही पता चलेगा तो आईए वीडियो शुरू करते हैं तो मूवी की शुरुआत में हम देखते हैं कि किसी ओरत ने पुलिस को फोन किया है और वो अपने बेटे के लापता होने की इन्फोर्मेशन दे रही है लेकिन उसकी आवास फोन पर ठेक से सुनाई नहीं देती और ये सीन यही पर कट कर दिया जाता है अब ये बात मालता नाम के एक आईलेंट पर बने हुए छोटे सा शेहर की है जहाँ पर कुछ लोगों के किडनेप होने की घटनाए हो रही थी जिससे न्यूज रिपोर्ट न्यूज में कवर कर रही थी और वो ये कहती है कि पिछले कुछ महीनों से लोग लापता हो रहे हैं लेकिन मालता कि पुलिस कुछ भी पता नहीं लगा पा रही है अभी न्यूज वाले के सीन के परेलल में एक और सीन चाल रहा था जिसमें एक आदमी अपने घर में कुछ क पर एक्सपेरिमेंट्स कर रहा था वो उन पर उनके खाने की हैबिट और रहन सेन पर रिसर्च कर रहा था और फिर ये आदमी एक दूसरे रूम में एंटर करता है जहां पर कुछ लोग बंदे हुए थे उनके शरीर पर घाव थे और घाव पूरी तर से खुले हुए थे और फिर उसकी असिस्टेंट जेनी आकर उससे कहती है कि ओल्गा नाम की एक उरत उससे मिलने के लिए जित कर रही है ओल्गा वही ओरत थी जिसने मूवी की स्टाटिंग में पुलिस को फोन लगा था लेकिन पुलिस से उसे कोई भी मदद नहीं मिली ओल्गा सेंडरा को सारी च चुका है वो सुबह जोगिंग पर गया था और वापस ही नहीं आया फिर फ्लेशबेक में हम कर्ट को देखते हैं जब वो सुबह सुबह जोगिंग पर गया हुआ था वो जोगिंग करते करते ठक चुका था और वो एक वेंडिंग मशीन से और वो एक वेंडिंग मशीन से ड्रिंग लेने पहुचता है लेकिन उसके पास चेंज नहीं था कर्ट को बहुत जोड़ से प्यास लगी थी और उसे एक गरेज का दर्वाजा खुलावा दिखाई देता है जहां पर जाकर वो एक आदमी से चेंज मांग रहा था क्योंकि उससे बहुत जोड़ से प्यास लगी थी वो आदमी कर्ट को कहता है कि वो वेंडिंग मशीन बंद है लेकिन वो अगर चाहे तो उसके लिए कुछ ड्रिंग ला सकता है जिसके बार में कर्ट उस आदमी के गरेज में एंटर होता है और फिर वो आदमी कर्ट के लिए ड्रिंग रेडी करता है लेकिन वो आदमी उस ड्रिंग में कोल ड्रिंग के साथ साथ कुछ और भी डाल रहा था जिसे पीने के बाद में कर्ट को कुछ अजीब फिल होता है और उसे खून की उल्टिया होना चालू हो जाती है और फिर देखते ही देखते उसकी आँख, नाक और सब्दूर से खून बेहने लगा था कर्ट की हालत बहुत खराब हो गई थी और फिर वो आदमी उससे अंदर लाकर उल्टा लेटा देता है और फिर उसके पीछे एक इंजेक्शन से कुछ लिक्विट को इंजेक्ट कर देता है और यह आदमी वही ब्रीडर था जो लोगों को गयाब कर रहा था फिर नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि दो शिकारी अपने घर के आसपा से शिकार कर रहे हैं इनके नाम थे कैनेथ और मार्कोस मार्कोस शिकार के तलाश में आगे जा रहा था जहां पर उसे रास्ते में एक चोटी लड़की मिलती है और तबी पीछे से ब्रीडर आकर मार्कोस की ही गन से उसके पेर में शूट करके उससे अपने साथ में ले जाता है मतलब कि ये शिकारी ही अब शिकार हो गया था यहाँ पर सैंडरा कर्ट के केस को सॉल्व करने के लिए रिसर्च कर रही थी कि कर्ट से पहले यहां कितने लोग गया हुए है उसे पता लगता है कि गया भोने वालों में जादा तर लोग टूरिस्ट थे जो मालता घुमने के लिए आई हुए थे कुछ की बोडिस कभी नहीं मिली और जिनकी बोडिस मिली थी उनके शरीर पर बड़े बड़े घाव थे जिन में कीड़े पाए गए थे और जांच में पता चलता है कि ये कीड़े उसकी बोडि में पहले डाले गए थे जबकि ये कीड़े किसी जीव या इंसानों के मरने के बाद में पढ़ते हैं जेनी को इन कीडों के बार में पता था और कीडों की स्टेडिस को एंटेमलोजी कहते हैं। जैनी सेंडरा को कहती है कि मास में पलने वाले कीड़ों को नेक्रोफेगस लारवा कहा जाता है जो कि मख्यों के लारवा होते हैं लेकिन लोगों की बॉडिज में मिलने वाले ये लारवा किसी और केड़े के थे जेनी यह कहती है कि ये लारवा इंसान की बॉड़ी में जल्दी बढ़ते हैं और ये भी हो सकता है कि कोई व्यक्ति जान बुचकर इन लारवा की ब्रीडिंग करवा रहा हो क्योंकि ये लारवा बहुत सारे पैट्स का खाना बनाने के काम में आते हैं और इंटरनेशनल मार्केट में इनके कीमत बहुत ज़ादा है लेकिन कोई विक्ती सिर्फ इन लार्वा को बेशने के लिए क्यों किसी इनसान की जान लेगा जैनी को बस ये शक्ता कि ऐसा भी हो सकता है लेकिन सेंडरा उसका मज़ा कोड़ाती है और वो इस केस को ज़्यादा सिर्यसली नहीं ले रही थी जिससे की जैनी खुदी इन्वेस्टिगेशन करने निकल जाती है जैनी को लगता है कि अगर उसके कीड़े वाली थियोरी सही है तो जरूर किसी पेट्शोप वाले के यहाँ पर वो कीलो का ब्रीडर गया होगा उन कीलो को बेचने के लिए फिर ये सीन कट होता है और शिफ्ट होकर ब्रीडर के यहाँ पर आता है जहाँ पर ब्रीडर की बेटी अपनी डॉल से खेल रही थी और उसके पिता यानि की ब्रीडर लोगों के शेरीर में कीलो की ब्रीडिंग करवा रहा था और जिस आदमी के पेट में कीलो की ब्रीडिंग हो रही थी उसका नाम था कर्ट ब्रीडर के जाने के बाद में उसकी बेटी करट के पास में आकर उसके मूँ पर पॉली बेक को लपेट देती है और फिर वो उसके चेहरे पर चाकू से मार मार कर करट का खेल ख़दम कर देती है और इन कीडों को उठा कर देखती है जो की बहुत ज़्यादा disturbing scene था इदर शिकारी मार्कोस को होश आता है तो वे देखता है कि वो एक रूम में केद है जहाँ पर एक और आदिमी मौजूद है ब्रिडर आकर मार्कोस को एक ग्लास में कोई ड्रिंक पिला कर जाता है जिसके बार में मार्कोस को अपने सिर में बहुत दर्द महसूस हो रहा था थे और फिर साइकल के टायर के निशान का पीछा करते करते वो लोकल पुलिस को कॉल करके साइकल गुमने की इन्फोमेशन देते हैं वो टायरों के पीछे पीछे एक घर तक पहुचते हैं जहां पर सड़नली उस लड़की को एक बड़ा सा इंसेक्ट दिखाई देता है जिसस से कहता है कि उनकी साइकल रास्ते के बिचो बीच में खड़ी थी और इसलिए वो उसे उठाकर यहां पर ले आया चूकि मालता आइलेंड पर अक्सर चूरिया हुआ करती है जिसके बाल में ये टूरिस्ट कपल अपनी साइकल को लेकर जाही रहे थे कि तब ही केनथ उन्हे कहीं पर देखा है चूकि वो गायब है तब भी उन्हें बाहर से किसी की आवाज़े आती है और वो जाकर देखते हैं तो उन्हें पता चलता है कि उनकी साइकल गायब हो गई है केनथ उन्हें कहता है कि वो जाकर चोर को पकड़ता है तब तक वो उसके घर में उसका इंतज था ये दोनों अपनी बियर खतम करते हैं और फिर ये लड़का सोचता है कि यहां पर कोई नहीं है और मोके का फाइदा उठाय जाए वो अपनी गर्फरेंड के साथ में इंटिमेट होता है और तभी उस लड़की को खुन की उल्टिया होने लगती है और उस लड़के के भी आख, नाख और सबी दूर से खुन बेहने लगा था वे बेहों शोकर जमीन पर गिर जाते हैं और तभी वहाँ पर बीडर भी आता है उन्हें अपने साथ ले जाने के लिए नेक्स्ट सीन में मारकोस सलाखों के पीछे था वो भी दर्द में था और खुन की उल्टिया कर रहा था उसके साथ वाल आदमी बिल्कुल ठीक था और तभी वहाँ पर बीडर की बेटी आती है मारकोस को देखने के लिए तभी सलाखों में केद वो आदमी बीडर की बेटी को पकड़ कर मारकोस से उसका हेर पिन निकालने को कहता है ताकि वो वहाँ का लोक खोल सके और इधर वो बीडर भी पहुच नहीं वाला था उन टूरिस्टों को लिकर मारकोस जैसे तेसे उड़ता है और उस बच्ची का हेर पिन निकालता है और लोग को खोल कर वो उस बच्ची को ही अंदर बंद कर देते हैं मारकोस की हालत बहुत ज़्यादा खराबती लेकिन वो जैसे तेसे उस आदमी के साथ बाहर आकर अपने फोन डूनते हैं और फिर मारकोस अपने वाकी टॉकी पर केनेथ को मेसेज देता है और ब्रीडर के घर की लोकेशन बताता है कैनेथ ब्रीडर के पास में ही था और वो तूरंत मारकोस को बचाने के लिए निकलता है मारकोस और हुआ आदमी वहाँ से भागी रहे थे और तब ही वो रास्ते में ये देखते हैं कि यहाँ पर कई सारी लाशे पड़ी है जिन पर ये कीड़े पल रहे हैं और इनमें से कुछ लोग तो अभी भी जिन्दा है वो दोनों जैसे ते से भाग कर बाहर निकलते हैं और कैनेथ भी उनके पास बहुच चुका था लेकिन तभी पीछे से ब्रीडर भी आ गया था वो सबसे पहले कैनेथ को अपनी गन से उड़ाता है और फिर वो मारकोस के मुँ में अपनी बंदुक को डाल कर उसकी खोपड़ी के चिथर चिथर कर देता है फिर अब दूसरा आदमी भी यहाँ से बचकर निकलने वाला था और इन दी एंड ब्रीडर उसे पकड़ ही लेता है सिन कट होता है और हम देखते हैं कि जैनी एक पेट शॉप में है जहाँ पर वो ओनर से पूछताश करती है लेकिन ओनर उसके साथ में कौपरेट नहीं कर रहा था और वो जैनी से कहता है कि वो बस एक प्राइवेट डिटेक्टिव की असिस्टेंट है उसे पूछताश का कोई भी अधिकार नहीं है लेकिन फिर जैनी उसे धमकाती है कि अगर उसने उसका साथ नहीं दिया तो वो अगली बार यहाँ पर पूलिस के साथ में आईगी जैनी बस यहाँ पर यह जानने आई थी कि क्या यहाँ पर कोई उससे वो कीड़े बेचने आता है शौप ओनर उस बीडर से कीड़े जरू खरीदता था लेकिन वो उसका नाम नहीं बताना चाहता था लेकिन जैनी उसकी शौप की CCTV फूटेज देखने के लिए उसे मना लेती है अगेंट सीन कट होता है और यहाँ पर बीडर उस आदमी को पकड़ चुका था और उसे वो बहुत ज़्यादा टॉर्चर कर रहा था दरसल यह आदमी पुलिस वाला था और जान बुचकर यहाँ पर आया था और बीडर यह जानना चाहता था कि वो यहाँ पर क्यों आया है इस आदमी के मोबाइल पर सेंडर का कॉल आता है जिसके बार में बीडर इसे पानी में डुबो डुबो कर मार डालता है नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि ओल्गा सेंडरा के घर पर आई है क्योंकि उसके बच्चे की अभी तक कोई खबर नहीं है ओल्गा को ये लगता है कि सेंडरा बस टाइम वेस्ट कर रही है इन्वेस्टिकेशन के नाम पर जिस पर सेंडरा गुस्टा हो जाती है और दोनों में लड़ाई होती है ओल्गा सेंडरा को बुरा भला कहती है और ये भी कहती है क्यों उसे उसका पती छोड़कर चला गया और तभी जैनी आकर सब कुछ समालती है और बताती है कि वो इन्वेस्टिकेशन कर रही है जिस पूलिस वाले को ब्रीडर ने किडनेप किया था वो पर सेंडरा का हस्बेंड था और वो भी ब्रीडर के जाच परताल करते समय उसके चंगुल में आ गया और तबी अचानक होता ये है कि सेंडरा ओलगा को वोटका पिलाती है जिसमें जेर था जिससे की ओलगा वही पर म पर जाती है और फिर सेंडरा जेनी को भी बोटल से उसके सीर पर माल कर उसे घायल कर देती है फिर सिन कट होता है और ये ब्रीडर उस पेट शॉप के ओनर को भी उठा लेता है क्योंकि उसने जेनी की मदद की थी जेनी को जब होश आता है तो वे देखती है कि वो ब्रीडर के यहां पर केद है और उसके सoff में वो पेट ऑनर भी है, जिसके बार में breeder shop ऑनर के पास में आता है, और उससे उठा कर ले जाता है, उसके उपर breeding करवाने के लिए, और फिर हम देखते हैं कि पीछे से sendiri आती है, जिससे देखकर सबी शोक हो जाते हैं, और फिर यहां पर एक बह ब्रीडर का ही था जिसके बार में सेंड्रा शॉप ओनर के पास में आती है। और उसकी गरदन میں चाकू हुघ। उसे मा डालती है और फिर वो उसे काटते काटते ब्रीडर से कहती है कि वो नजाने कब से उसे बचाती हुई आ रही है लेकिन ब्रीडर बस अपने फायदे के लिए लोगों को मारे जा रहा था सेंडरा और ब्रीडर अपनी बातों में लगे हुए थे और हम देखते हैं कि यहाँ पर ब्रीडर की बेटी जेनी को आज़ात कर देती है क्योंकि ब्रीडर सेंडरा को भी वो एंग्जेक्शन लगाने आ रहा था जिन में इन कीडों के लारव होते थे फिर ब्रीडर जब जेनी के रूम में पहुचता है तो वे देखता है कि जेनी वहाँ पर नहीं है और वो जैसे ही पलटता है तो जेनी उसके सीर पर बोटल फोड़ कर उसे ही लॉक अप में डाल कर वहाँ से भाग निकलती है यहाँ पर सेंडरा परेशान बेटी थी क्योंकि उसका पती भी मर गया था और उसका बोईफरेंड भी अब नहीं बचने वाला था और तब ही जेनी यहाँ पर पहुच जाती है सेंडरा के पास में उसे सजा देने के लिए सेंडरा उससे कहती है कि वो फसी हुई थी और अगर वो चाहे तो उससे छोड़ने के बतले उसे बहुत ज़्यादा पेसे देगी लेकिन जेनी उसकी बाते नहीं सुनती और वो बीडर की बेटी के साथ में मिलकर उसे वही पर उसी चेर से बान देती है और फिर बीडर की बेटी सेंडरा के पेट में वही इंग्जेक्शन लगा देती है जिसमें की वो कीड़ो के लारवा होते थे जिसके बार में ये दोनों यहां से चले जाते हैं और एक सीन में हम ये देखते हैं कि बीडर के पास में लॉक के चाबी थी और वो उस लॉक को खोल लेता है फिर नेक्स्ट सीन में हम ये देखते हैं एक न्यूज शो पर जेनी का इंटर्व्यू चल रहा है वो बताती है कि बीडर ने अपनी बच्ची को ही किड्नेप कर रखा था और वो अब चाइल्ड केर में है उन लोगों को बीडर का गैरेट से कई सारे लाशे मिली लेकिन वो बीडर और सेंटरा दोनों को नहीं खोच पाए मूवी के लास्ट वाले सीन में हमें देखते हैं कि बीडर सेंटरा के साथ जेनी वाली न्यूस को देख रहा है और वो बस कुछ लोगों को काड भी रहा है जिसके साथ में ये मूवी यही पर एंड हो जाती है तो दोस्तों ये मूवी एक ऐसे बीडर पर है जो कुछ कीडों की बीडिंग करता है इंसान के उपर वो लोगों को किडनेप करके पहले उन्हें एक ड्रिंक पिलाता है जिसमें वो कीडों के लारवा होते हैं और वो उनके दिमाग और अंदर के पार्ट्स को खाकर बढ़े होते हैं लेकिन बीडर की बेटी को ये सब अच्छा नहीं लगता और वो जैनी के साथ में बीडर को रोखने की कोशिश करती है मूवी के एंड वाले सीन में दिखाया गया है कि बीडर और सेंडर दोनों बच जाते हैं क्योंकि उनके पास में उन कीलों से बचने के लिए एंटी डोट था लेकिन उस बीडर ने अभी भी कीलों की ब्रीडिंग करने वाला वो काम नहीं छोड़ा था तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें कमेंट करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें और अब हम मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ में